अभी तो मैं बहुती छोटा कबाडी वाला हूँ लेकिन थोड़े दिन बाद मैं बहुत बड़ा कबाडी वाला बन जाओंगा और खुम सारे पैसे कमाओंगा चलो अब चलता हूँ चिंटू कबाडी वाला आ गया जो मंचा है वो बेचो जल्दी जल्दी से आ जाओ अरे वाँ ये तो बहुती अच्छा कबाडी वाला है कुछ भी खरीद लेता है चलो अब तो मेरी मुसीबत दूर हो जाएगी अब फटा फट उसे कमरे में से लेकर आती हूँ अरे मुझे कहां पर ले जा रही हो मैं तुम्हें तुम्हारे सही ठिकाने पर ले जा रही हूँ अरे कबाडी वाले ये लो इसे अपने साथ ले जाओ और फटा फट मुझे इसके पैसे दे दो अच्छा ये लो दस रुपे अरे वाल मुझे इसके दस रुपे मिल गए चलो अब तो मैं जम कर पाटी करूंगी अरे मुझे तो दस रुपे में बेच दिया चलो अब आगे चलता हूँ अरे पाप रे पाप ये शेर कहां से आ गया अरे कबाडी वाले रुक जा तू रुक जा अरे पाप रे पाप ये शेर तो बोलता भी है चलो आखिर मैं उस शेर से बच गया अरे मेरा कबाड कहां गया जो मैंने दस रुपे में खरीदा था लगता है वो कहीं गिर गया चलो छोडो इसे अब आगे चलता हूँ अरे ये तो चिंटू भाई है ये तो कबाडी बन गया है चलो इसके पास चलता हूँ अरे चिंटू भाई तू कबाडी वाला क्यों बन गया है अरे बंदर भाई मैं सस्ते दाम पर कबाडा खरीद कर उसे महंगे दाम पर बेचूंगा और फिर मैं बहुती जल्दी बहुत अमीर बन जाऊंगा अरे चिंटू भाई अगर ऐसी बात है तो मैं भी तेरे साथ कबाडी वाला बनूंगा बंदर भाई अगर ऐसी बात है तो चल फिर मेरे साथ कबाडी वाला कबाडी वाला अरे बंदर भाई हम उपर कैसे जा रहे हैं अरे चिंटू भाई ये तो एलियन है एलियन ये तो हमें अपने साथ ले जा रहे हैं अरे लगता है इन एलियन का दिमाग खराब हो गया है जो हम जैसे कबाडी को अपने साथ ले जा रहे हैं अरे एलियन हमें कहां पर ले जा रहे हो अरे कबाडी वाले हमें कुछ कबाड बेचना है इसलिए तुमको अपने साथ ले जा रहे है अरे जिन्टु भाई अब तो हमें अमीर बनने से कोई भी नहीं रोक सकता हाँ सही काप अंदर भाई अरे वाई इतना सारा कबाड अब तो हम बहुत ज़्यादा अमीर बनने वाले है चलो अब फटा फट ये सारा कबाड उठा लो अच्छा ठीक है एलियन जी चलो इनका सारा कबाड तो उठा लिया अब इनको फटा फट पैसे दे देता हूँ येलो एलियन पूरे सो रुपे अरे कबाडी वाले सो रुपे नहीं पूरे एक करोड रुपे निकाल एक करोड रुपे वरना ये देख रहा है न क्या एक करोड रुपे अरे बंदर भाई अब जल्दी भागे हां से अरे चिंटु भाई अपना थेला तो ले लेता अरे बंदर भाई मुझे नहीं चाहिए थेला